गुड मॉर्निंग आज हम 27 जनवरी 2021 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, प्रेस the bell icon. आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, इंडिया की जो रैंक है वह सेवेंथ है। और ये बात किसकी की जा रही है? यहाँ पे बात की जा रही है आपसे ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स की। इंडिया की जो रैंक है वह सेवेंथ है, ठीक है। और अगर हम देखा जाए तो 2019 में सबसे ज़्यादा जो अफेक्टेड कंट्रीज़ है उनमें से एक इंडिया है। ये जो रिपोर्ट है वह एक एनजीओ है, ठीक है, जर्मनी बॉन में जर्मन वॉच, उसके द्वारा रिलीज की जाती है। ये जो ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स है जिसमें ये एनालिसिस करती है quantified impacts of extreme weather, जो बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम वेदर वाली जो इवेंट्स हुए हैं उनको, ठीक है, और जो भी उसकी वजह से जो भी फैटिलिटीज़ हुई है, जो भी नुकसान हुआ है, इकोनॉमिक लॉसेस हुआ है और इंसान का मतलब जो ह्यूमन लॉसेस हुआ है उनको यह एनालिसिस करती है। ये जो इंडेक्स है वह अपना डेटा जो है वह मुनिच रेस्ट नेटकैट सर्विसेज से प्राप्त करती है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने लड़कियों के लिए, मतलब जो गर्ल्स होती हैं उनके लिए सशक्तिकरण के लिए पंख अभियान शुरू किया है? यहाँ पर बात की जा रही है कि जो गर्ल्स एम्पावरमेंट के लिए, ठीक है, पंख स्कीम जो है वह किस राज्य के द्वारा, किस स्टेट के द्वारा जो है रिलीज़ की गई है। और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश स्टेट के द्वारा जो है वह पंख अभियान जो है वह चलाया जा रहा है ताकि गर्ल्स को ज़्यादा से ज़्यादा एम्पावरमेंट किया जा सके। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं एमपी पंख अभियान। यहाँ पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि पंख की फुल फॉर्म क्या है, जैसे कि पी फॉर, पी फॉर का मतलब होता है protection, then A for, A for का मतलब अवेयरनेस ऑफ their rights, वो अपने अधिकारों को जाने। एन का मतलब होता है न्यूट्रिशन, उन्हें प्रॉपर जो है वह मील प्रोवाइड करवाई जाए। के का मतलब होता है नॉलेज और एच का मतलब होता है हेल्थ। और नेशनल गर्ल चाइल्ड डे जो कि 24 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है, उस दिन मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर जो कि आप देख सकते हैं शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने लॉन्च किया था पंख अभियान। और ये जो अभियान है वह स्टार्ट किया गया है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम के तहत, जहां पर गर्ल चाइल्ड जो है उन्हें एम्पावरमेंट करना है और उसके लिए जो भी मदद की ज़रूरत होगी वह स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा प्रोवाइड करवाई जाएगी। कुछ रिवीजन है मध्य प्रदेश के बारे में, जैसे कि चरण पादुका इनिशिएटिव, यह कहाँ पर स्टार्ट किया गया है? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है एफआईआर आपके द्वार योजना। नेक्स्ट है जो गाय होती है उनके लिए कैबिनेट भी स्टार्ट किया गया है यहाँ पर, ठीक है। एक वर्चुअल आदि फेस्टिवल भी सेलिब्रेट किया गया, ठीक है। और जो जरी जरदोजी क्राफ्ट को प्रमोट करने के लिए यहाँ पर राग भोपली भोपली एग्जीबिशन भी लगाई गई है, ठीक है। नेक्स्ट जो है यहाँ पर फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट भी स्टार्ट किया गया था, स्टार्ट किया जाएगा 2023 में। यह वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट होगा।
नेक्स्ट पॉइंट है गंदगी भारत छोड़ो, ये भी कैंपेन यहीं पे स्टार्ट किया गया है। ऑर्गेनिक वेस्ट कन्वर्टर की बात किया जाए तो ये प्लांट भी लगाया गया है। दीनदयाल अंत्योदय रसोई योजना भी स्टार्ट की गई है। नेक्स्ट है पोषण सरकार प्रोग्राम, ठीक है, ये भी लॉन्च किया गया है, पोषण सरकार प्रोग्राम। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना, ठीक है, यहाँ पे किसान कल्याण योजना, एक इसे कंफ्यूज मत होना, एक है मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना, वह गुजरात ने स्टार्ट की है। नेक्स्ट है सेंटर फॉर डिसेबिलिटी स्पोर्ट्स, जो डिसेबिलिटी स्पोर्ट्स के लिए जो सेंटर बनाया गया वो भी मध्य प्रदेश में ही बनाया गया है। और मध्य प्रदेश ने अपनी ही एक पॉलिसी लेकर आए जिसमें वह मध्य प्रदेश को सेल्फ रिलायंस बनाना है, आत्मनिर्भर। मध्य प्रदेश के बारे में कुछ स्टैटिक इन्फॉर्मेशन, जैसे कि यहाँ पे जो नेशनल पार्क है वो है Kanha national park, Bandhavgarh national park, Panna national park, Satpura national park, Madhav national park, Sanjay Van Vihar और लास्ट है पेंच नेशनल पार्क। यहाँ पर नेशनल पार्क हैं। गवर्नर यहाँ की आनंदीबेन पटेल और चीफ मिनिस्टर यहाँ के शिवराज सिंह चौहान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंकटाड की रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है, यहाँ पे कौन सी रिपोर्ट की बात की जा रही है, अंकटाड की, ठीक है, जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो होता है उसका सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता देश कौन सा है। यहाँ पर बात की जा रही है कि जो हमारी एफडीआई होती है, ठीक है, उसे किस कंट्री ने, किस कंट्री में सबसे ज़्यादा एफडीआई आई है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी चाइना। मतलब इस महामारी के टाइम पे भी एफडीआई जो है वह चाइना में सबसे ज़्यादा आई है, ठीक है। चाइना जिस जहाँ पर वर्ल्ड की लार्जेस्ट एफडीआई रिसिपेंट कंट्री बन गया है, ठीक है। अगर हम देखें एशियन जायंट्स राइजिंग 4%, ठीक है, 163 मतलब ये उनका डेटा है। लेकिन इसी के साथ अगर हम इंडिया की भी बात करें तो इंडिया के अंदर भी जो है एफडीआई जो है वह अच्छी आई है, ठीक है। अगर हम अनदर एमर्जिंग इकोनॉमी की बात करें, उभरते हुए, ठीक है, अगर हम अर्थव्यवस्था की बात करें तो पॉजिटिव ग्रोथ जो है वह इंडिया में भी देखी गई है एफडीआई के डिजिटल सेक्टर में इन्वेस्टमेंट के फील्ड में। और ये जो रिपोर्ट है, ये जो डेटा निकाला गया है वह अंकटाड, अंकटाड की फुल फॉर्म आप एक, एक बार देख लीजिए, United Nation Conference on Trade and Development, ठीक है। किसके ऊपर बात की जाती है यहाँ पर, यहाँ पर ट्रेड और डेवलपमेंट के ऊपर एक कॉन्फ्रेंस की जाती है, ठीक है। इस तरह से आप याद कर सकते हैं, United Nation Conference on Trade and Development. Next question है AMFEX 21 the tri service joint amphibious exercise को किस स्थान पर आयोजित किया गया है। यहाँ पर बात की जा रही है आपसे क्वेश्चन में कि ये एक एक्सरसाइज है, ठीक है, जिसका नाम है एम एमफेक्स 21 और यह एक tri service joint amphibious exercise है। ये कहाँ पर आयोजित की जा रही है, किस प्लेस पर हो रही है, ये हो रही है ऑप्शन बी, यह अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पर जो है यहाँ पर ऑर्गेनाइज की जाएगी एमफेक्स 21 एक्सरसाइज।
ठीक है, अब यहाँ पे आप अच्छे से नाम भी देख लीजिए। ठीक है, Indian Navy conducts joint exercise with Indian Army Air Force. यहाँ पे ट्रायल्स मतलब तीनों ही सर्विसेज होंगी, जैसे नेवी भी, आर्मी भी और एयरफोर्स भी होगा। ये जो एक्सरसाइज है वो हो गई है एक्चुअली। ठीक है, 21 से 25 2021 को यह ऑर्गेनाइज हो गई है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पर ही। अगला क्वेश्चन है, दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? यहाँ पर बात की जा रही है कि इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन कब ऑब्जर्व किया जाता है पूरे ग्लोब पर। तो इसका जो सही आंसर है कि इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन जो है वो हमारा पच्चीस चौबीस जनवरी को, ठीक है, option B is the right answer, 24 जनवरी को ऑब्जर्व किया जाता है इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं United Nation International Day of Education, ठीक है, जिसे ऑथराइज्ड किसके द्वारा किया गया, मतलब इसे अडॉप्ट किया गया यूनाइटेड नेशन के द्वारा। यह कब मनाया जाता है? 24 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। इस बार की जो थीम है वो एक बार देख लीजिए, ये इंपॉर्टेंट हो सकती है, recover and revitalise education for the COVID nineteen generation. Covid nineteen के टाइम पर एजुकेशन को रिकवर और दोबारा से पुनः जागृत करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंट्री ने 2021 में ऑनलाइन अंतर्राष्ट्रीय जलवायु अनुकूलन शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है? यहाँ पर बात की जा रही है आपसे कि किस कंट्री ने होस्ट किया है online international climate adaptation summit 2021। तो राइट आंसर है इसका Netherland. Option A is the right answer कि नीदरलैंड के द्वारा होस्ट किया जा रहा है online international climate adaptation summit 2021। ये आप लोकेशन देख सकते हैं नीदरलैंड, ठीक है, नॉर्थ सी है, यहाँ पे नॉर्थ सी जो वाटर बॉडीज़ है जर्मनी के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है, यहाँ पर ये बेल्जियम है, ठीक है। कैपिटल जो है वो एम्स्टर्डम है और करेंसी जो है वो यहाँ की यूरो है। क्लाइमेट एडेप्टेशन समिट 2021 और ये ऑनलाइन होगा और इसे होस्ट किया गया है 25 से 26 जनवरी को ये हो गया है नीदरलैंड में, इसे हो नीदरलैंड के अंदर यह जो इवेंट है वह ऑर्गेनाइज हुआ है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो है इंडिया के, उन्होंने एड्रेस किया है क्लाइमेट एडेप्टेशन समिट और कई सारी बातें भी उन्होंने इस इवेंट में रखी, जैसे कि उन्होंने बताया कि उनका टारगेट है कि 2030 तक हम 450 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी को टारगेट रख के प्राप्त करेंगे। और उन्होंने बोला है कि हम प्रमोट कर रहे हैं एलईडी लाइट्स को और 38 मिलियन टन हम कार्बन डाइऑक्साइड का जो एमिशन करते हैं, ठीक है, उसको भी हम सेव करेंगे।
नेक्स्ट उन्होंने बोला है कि हम 26 मिलियन हेक्टेयर डिग्रेडेड लैंड जो कि अनफर्टाइल हो गई है, मतलब कि जो बंजर लैंड हो गई है, ठीक है, उसको 2030 तक, ठीक है, उस लैंड को बचाएंगे, ठीक है, या फिर उसे मतलब कि उसे फर्टाइल लैंड बनाएंगे या फिर वहाँ पेड़ वेड़ लगाएंगे, इस तरह से जो है वो बंजर ज़मीन को मतलब दोबारा से या फिर और ज़मीन को बंजर होने से रोकेंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो है हम प्रोवाइड कर रहे हैं clean cooking fuel to 80 million rural household को, ठीक है, हम प्रोवाइड कर रहे हैं 80 मिलियन रूरल हाउस होल्ड को क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, कुकिंग फ्यूल। नेक्स्ट जो है we are connecting 64 million household to piped water supply, यहाँ पर उन्होंने वाटर सप्लाई की भी बात करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस सिटी में उपराष्ट्रपति ने integrated weapon system design centre का उद्घाटन किया है? यहाँ पर किसकी बात की जा रही है कि एक integrated weapon system and design centre, जो वेपन्स होते हैं हमारे, ठीक है, डिफेंस के लिए, ठीक है, उनका जो डिज़ाइन का जो सेंटर होगा उसको इनॉग्रेट किया है, किसने किया है, वाइस प्रेसिडेंट ने। तो कहाँ पर किया है, हैदराबाद में किया है। तो option C is the right answer कि हैदराबाद के अंदर जो है वो हमारे जो उपराष्ट्रपति है उन्होंने इनॉग्रेट किया है एक integrated weapon system design centre. Vice president कौन है, एम वेंकैया नायडू, जिनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया है एक integrated weapon system design centre, ठीक है। और ये कहाँ पर किया गया है, जो डीआरडीओ का doctor APJ Abdul Kalam Abdul Kalam missile complex जो है हैदराबाद में, ठीक है, वहाँ पर ही इस जो वेपन सिस्टम है, ठीक है, उसका जो डिज़ाइन सेंटर है उसको इनॉग्रेट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो हमारी वित्त मंत्री फाइनेंस मिनिस्टर जो है निर्मला सीतारमण ने कौन सा ऐप को लॉन्च किया है? उन्होंने एक ऐप लॉन्च की है, उस ऐप का नाम क्या है ये पूछा गया आपसे। यहाँ पर आप याद रखना फाइनेंस मिनिस्टर कौन है, निर्मला सीतारमण। तो इसका जो सही आंसर है वो है हमारा यूनियन बजट मोबाइल ऐप, ठीक है। अभी आपको पता ही होगा कि एक फरवरी को बजट आने वाला है, ठीक है, लेकिन इस बार महामारी के टाइम पर पहली बार ऐसा हुआ है जब पूरा जो बजट है वह पेपरलेस होगा, ठीक है, एक भी पेपर जो है उसका प्रिंट नहीं किया जा रहा है। तो उसी के लिए जो है वह फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा एक ऐप निकाली गई है जिसमें बजट से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई जाएगी इस ऐप पर time to time. Next question है, 26 जनवरी 1990 के बाद से गणतंत्र दिवस पर निम्न में से किसको तटरक्षक पदक दिया जा रहा है? यहाँ पर बात की जा रही है कि 1990 के बाद जो है वह पहली बार है जब रिपब्लिक डे पर, ठीक है, आ, किसको जो है इनमें से, ठीक है, किसको जो है वह तटरक्षक पदक दिया जा रहा है। तो इसका सही आंसर है option B, Indian coast guard को जो है वह पहली बार तटरक्षक पदक जो है वह दिया जा रहा है।
यहाँ पे कई सारे अवार्ड जो है वह दिए गए हैं इनको, जैसे कि एक है प्रेसिडेंट का तटरक्षक मेडल डिस्टिंग्विश्ड डिस्टिंग्विश्ड सर्विस में दिया गया है, एक दिया गया है तटरक्षक मेडल गैलेंट्री में। जैसे कि अगर हम प्रेसिडेंट वाली बात करें तो यहाँ पे देवराज शर्मा और अरुण श्रीवास्तव को है। दूसरा जो कैटेगरी है वो है तटरक्षक मेडल गैलेंट्री में, वहाँ पर आप देख सकते हैं ये चार लोगों को जो है, ठीक है, उनको मिला है। नेक्स्ट जो है वह मेरिटोरियस सर्विस में जो है वह कैलाश नेगी और सोमलाल को प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने, ठीक है, यहाँ पर बात की जा रही है कि आयुर्वेदा, ठीक है, ये यू है, स्पेलिंग आप यहाँ देखिए एक बार, ठीक है। निम्नलिखित में से किसने आयु संवाद कैंपेन प्रोग्राम जो है आयुर्वेदा के कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक, यहाँ पर आप देख सकते हैं इंग्लिश में एक बार आप देखिए अच्छे से, ठीक है, कि यहाँ पर बात की जा रही है कि which of the following has organised, इनमें से किसके द्वारा किसके द्वारा ऑर्गेनाइज्ड किया गया है आयु संवाद कैंपेन। यहाँ पर बात की जा रही है कि जो आयु संवाद कैंपेन जो प्रोग्राम है वह इनमें से किसके द्वारा जो है वह ऑर्गेनाइज करवाया गया है। अब ये जो प्रोग्राम है वह किसके ऊपर करवाया गया है, ये करवाया गया है आयुर्वेदा और कोविड नाइन्टीन पैंडमिक के ऊपर, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है हमारी All India Institute of Ayurveda New Delhi, ठीक है। आ, ये जो आयु संवाद है, ठीक है, जिसका मतलब क्या होता है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आयु संवाद कैंपेन प्रोग्राम, ठीक है, और किसके ऊपर ये करवाया गया, Ayurveda and COVID nineteen pandemic, और ऑप्शन आंसर इसका मैंने आपको बता ही दिया एक बार, ठीक है। आयु संवाद का जो मतलब होता है माई हेल्थ माई रिस्पॉन्सिबिलिटी, यह एक largest public awareness campaign programme है, ठीक है, जो कि कर, जो कि आयुर्वेदा और कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक पर, मतलब जो सब्जेक्ट है यहाँ पे, ये सब्जेक्ट आप बोल सकते हैं, ठीक है, ये सब्जेक्ट है कि आयुर्वेदा और कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक सब्जेक्ट पर जो है वह ऑर्गेनाइज किया गया है आयु संवाद प्रोग्राम जो है वह स्टार्ट किया गया है। किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया, All India Institute of Ayurveda New Delhi, ठीक है। इसी के साथ मिनिस्ट्री ऑफ आयुष आयुष जो है उसने भी सपोर्ट किया है। इसका मेन ऑब्जेक्ट यही है कि लोगों को अवेयरनेस प्रोवाइड करना, ठीक है, आयुर्वेद के बारे में और कोविड नाइन्टीन से कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट करना है उसके बारे में भी। और इसकी जो थीम थी वो थी Ayurveda for COVID nineteen pandemic. आ, कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है, ठीक है, who has been awarded with the national Nelson Nelson Mandela World Humanitarian Award. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी रवि गायकवाड़, ठीक है, इनको विश्व मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो गलत है, फर्स्ट क्वेश्चन ही हमारा, ठीक है। हिमाचल प्रदेश ने लॉन्च किया है first online youth radio station, जिसका नाम क्या है, रेडियो हिल्स यंगिस्तान का दिल। नेक्स्ट जो है वो बिल्कुल ठीक है कि जो राजेंद्र कुमार भंडारी जो है उन्हें सेलेक्ट किया गया सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार इंडिविजुअल कैटेगरी में, जबकि अगर हम आ, अगर हम एक और कैटेगरी थी ना इसमें, उसमें सीड्स को मिला है, ठीक है, इंस्टीट्यूशन वाली कैटेगरी में। नेक्स्ट जो है वो बिल्कुल ठीक है कि जो हिमाद्री जो है वह first permanent Arctic research station है जो कि लोकेटेड है नॉर्वे के स्वालबार्ड स्पिट्सबर्गन में। नेक्स्ट बिल्कुल गलत है क्योंकि 24 जनवरी को जो है वह सेलिब्रेट किया जाता है नेशनल गर्ल चाइल्ड डे। आप सभी के लिए क्वेश्चन है कि हाल ही में स्पाइसेस बोर्ड खबरों में है, यह किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। और आप सभी के लिए 26 जनवरी के रिविजन क्वेश्चन, रिपब्लिक डे वाले दिन के जो क्वेश्चन हैं वो, ठीक है। नेक्स्ट जो है पहला क्वेश्चन है कि क्या असम के द्वारा लॉन्च किया गया उद्यम सारथी ऐप, ठीक है, ये काम क्या करेगा, ये जो भी यूथ होंगे, ठीक है, उनको जितनी भी जॉब्स होती हैं, एम्प्लॉयमेंट्स होता है, रोजगार होता है, उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी इस ऐप पर। नेक्स्ट है नेशनल टूरिज्म डे, ठीक है, कब सेलिब्रेट किया जाता है? एक वर्ल्ड टूरिज्म डे भी होता है जो सितंबर में सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या मध्य प्रदेश जो है वो फर्स्ट स्टेट है जिसने लॉन्च किया है door delivery of ration under the public distribution system PDS, ठीक है। यहाँ पर बात की जा रही है क्या मध्य प्रदेश ऐसा स्टेट है जिसने लोगों के घर तक वह राशन पहुंचाएगा। नेक्स्ट जो है गीता मित्तल, क्या ये अपॉइंट हुई है, पहली विमेन चेयरपर्सन बनी है। अगर फर्स्ट वुमेन की बात हो जाती है तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। ब्रॉडकास्टिंग कंटेंट कंप्लेंट्स काउंसिलिंग की जो है वो फर्स्ट वुमेन चेयरमैन पर्सन बनी है गीता मित्तल। आप इनके आंसर ट्रू एंड फॉल्स की फॉर्म में कमेंट बॉक्स में दीजिए। Thank you so much.